हेलो स्टूडेंट तो स्वागत है आपका Struggle Study Academy में। तो आज के इस वीडियो Lecture में हम लोग देखेंगे अध्याय तीन, जिसे हम लोग कहते हैं दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म। और इसमें जैसा कि हमारा प्रश्नावली तीन दशमलव एक स्टार्ट होगा और आज के इस प्रश्नावली में हम लोग प्रश्न संख्या एक देखेंगे। तो आइए सबसे पहले तो हम लोग समझ लेते हैं, ये जो ग्राफ होता है ना, ये चैप्टर जो है ये एक्सरसाइज ग्राफ से रिलेटेड है और ग्राफ पक्का आपका पाँच नंबर से देता है, है ना। तो हम आज के इस एपिसोड में हम बोल रहे हैं कि आपको आज ग्राफ करना सिखा देंगे और बहुत ही आसान विधि से बनाएंगे, है ना। तो चलिए देखते हैं हम लोग। तो प्रश्न संख्या हमारा पहला कह रहा है दोस्तों कि आफ्ताब अपनी पुत्री से कहता है सात वर्ष पूर्व, ये रहेगा हमारा पूर्व, थोड़ा सा टाइपिंग में मिस्टेक हो गया है, ठीक। सात वर्ष पूर्व मैं तुमसे सात गुनी आयु का था, अब से तीन वर्ष बाद मैं तुमसे केवल तीन गुनी आयु का रह जाऊंगा। इस स्थिति को बीजगणितीय, ये यहाँ पे बीजगणितीय होगा, ठीक, बीजगणितीय एवं ग्राफीय रूपों में व्यक्त कीजिए। अब इस चीज़ को समझते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले बोला है कि आफ्ताब अपनी पुत्री से कहता है, कौन कहता है? आफ्ताब, यानी कि इसकी एक लड़की है उससे कहता है कि सात वर्ष पूर्व, पूर्व का मतलब होता है पहले, है ना। क्या होता है दोस्तों? पहले। जैसे मैं बोला कि जैसे किसी का आयु हो रहा है पंद्रह वर्ष, मैं बोलूँ तीन वर्ष पहले, तो आप क्या करेंगे, पंद्रह में से तीन घटाएंगे तो कितना बचेगा, बारह साल। जब वो बारह साल का हो रहा था तब का बात हो रहा है, है ना। तो पूर्व मतलब समझ गए, पूर्व का अर्थ होता है पहले। अगर बाद का पश्चात का बात करें तो पश्चात का अर्थ होता है बाद, है ना। तो यहाँ पे ये आप समझ गए आप। तो सबसे पहले तो यहाँ पे कह रहा है कि इस स्थिति को आप बीजगणितीय एवं ग्राफीय रूपों में व्यक्त कीजिए। तो यहाँ पे देखिए कि सबसे पहले कि कौन कौन आ रहा है, आफ्ताब आ रही है, आ रहा है और पुत्री आ रही है। तो मान लेंगे हम लोग कि माना आफ्ताब का वर्तमान जो आयु है, जो चल रहा है फिलहाल में, वो यक्स वर्ष मान लेता हूँ और पुत्री का आयु वाई वर्ष, है ना। तो हमने यहाँ पे लिख दिया, ठीक। अब क्या बोल रहा है यहाँ पे कि सात वर्ष पूर्व मैं तुमसे, कौन कह रहा है? आफ्ताब कह रहा है। किससे? अपने पुत्री से। क्या कह रहा है आफ्ताब कि सात वर्ष पूर्व मैं तुमसे सात गुनी आयु का था, है ना। तो सात वर्ष पूर्व का मतलब सात वर्ष पहले। तो पहले आफ्ताब का आयु जो है अभी फिलहाल में क्या चल रहा है, यक्स वर्ष, और उसके पुत्री का आयु क्या है, वाई वर्ष। अब बोल रहा है सात वर्ष पूर्व, तो हम यक्स जो इसका आयु चल रहा है उसमें से सात घटा देंगे ना। तो यहाँ पे लिखेंगे सबसे पहले कि सात वर्ष पूर्व।
तो हमने यहाँ पे लिख दिया कि प्रश्न से सात वर्ष पूर्व, पूर्व मतलब कोष्ठ में हमने इसलिए आसान करने के लिए कि आपको ये बाद में समझ में आ जाए, पहले होता है, है ना। तो क्या कह रहा है हमारा कि आफ्ताब का जब हम बात करें कि सात वर्ष पूर्व यानी पहले का, तो आफ्ताब का आयु क्या हो जाएगा दोस्तों? तो यहाँ पे देखिए, पहले था आफ्ताब का यक्स वर्ष, मतलब जो चल रहा है फिलहाल में चल रहा है वो यक्स वर्ष है। अब सात वर्ष पूर्व का मैं बात करूँ तो इसमें से सात घटाना पड़ेगा, ये हमने घटा दिया। उसी प्रकार इसके पुत्री का आयु क्या होगा? इसके पुत्री का वर्तमान आयु तो हमने बोला कि वही है, है ना, जो अभी प्रेजेंट टाइम में चल रहा है। अब सात वर्ष पूर्व करेंगे तो इसके आयु में से सात वर्ष घट जाएगा। तो बोल रहा है कि सात वर्ष पूर्व, यहाँ पे देखिए बोल रहा है कि सात वर्ष पूर्व मैं तुमसे सात गुनी आयु का था। इससे कितना का था? सात गुनी आयु का। अब ध्यान दीजिएगा कि अगर पिता जो है इक्कीस वर्ष का होगा तो पुत्री जो है तीन वर्ष की होगी, है ना। तो मेरा कहने का कुल मिलाकर ये है कि अगर मेरे को पुत्री का आयु जो है पिता के आयु के बराबर करना है तो क्या करना पड़ेगा? अगर ये तीन वर्ष की है और ये इक्कीस वर्ष की है तो, तो कहने का मतलब है कि यहाँ पे तीन आपको सात का गुणा करना पड़ेगा, तभी तो दोनों बराबर होगा, नहीं तो ये बड़ा है ना। लेकिन हमें क्या करना है, समीकरण बनाने के लिए बराबर करना है। तो कौन सात गुनी आयु का रह जाएगा? इसकी पुत्री, है ना, बराबर करने के लिए ये हमने सात से यहाँ पे गुणा कर दिया। फिर से समझा दें आपको अगर, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, मैं आपको थोड़ा सा रफ साइड में समझा दूँ। तो जैसे कि अगर मैं बोलूँ कि पुत्री जो है तीन वर्ष की है और पिता कितना है, सात वर्ष का, या हम बोलते हैं इक्कीस वर्ष का है हमारा, है ना, इक्कीस वर्ष का है। तो अब बताइए कि इन दोनों का आयु कब बराबर होगा? तो आप बोलिएगा सर दोनों तरफ जब मैं इधर जो है पुत्री में सात का मल्टीप्लाई कर दूंगा तब ये सात या इक्कीस हो जाएगा, तभी तो इक्कीस के बराबर होगा। तो वही कहने का मतलब है कि अगर पिता का आयु जो है यक्स माइनस सात है और पुत्री का वाई माइनस सात है, तो ये दोनों को इक्वल कब करेंगे? जब सात का गुणा इधर करेंगे तभी तो। तो कभी मिस्टेक मत करिएगा, ये पुत्री का आयु है, इसको बराबर करना होगा पिता के, और आप जानते हैं पिता जो होता है हमेशा बड़ा होता है ना अपने पुत्री से, तो इसलिए हमने सात का गुणा उधर साइड में किया। कभी भी मिस्टेक मत कीजिएगा। या ये सोच लीजिए कि किसके साथ का लगा हुआ है, तो यहाँ पे बोला है, ऐसे यहाँ पे तो का नहीं दिया हुआ है, तो सिंपली यही बात आप समझिएगा, है ना।
तो ये हमारा बन गया, ये शर्त नंबर पहले से है हमारा, यानी सात वर्ष पूर्व। तो ये हो गया यक्स माइनस सात, और इसे हम लोग कर ले थोड़ा सा कि सात का वाई में कर लेते हैं तो ये हो जाता है सात वाई, और सात का सात में हो जाएगा तो माइनस का उनचास, गुणा करेंगे तो, है ना। अब देखिए क्या होता है, ये प्लस का इधर आएगा तो माइनस का, तो ये हो गया यक्स माइनस सेवन वाई, और ये माइनस का उधर गया तो प्लस का, तो उनचास, ये तो माइनस में है ना उनचास, और ये प्लस सात। अगर हम इसे घटाएं तो कितना बचेगा, माइनस का बयालीस, यानी कुल मिलाकर यक्स माइनस सात वाई बराबर क्या मिल गया हमारा, तो माइनस का बयालीस, राइट। इसको समीकरण नंबर एक देकर और ये छोड़ देंगे हम लोग। अब देखिए इसमें क्या कह रहा है अब हमारा, अब से तीन वर्ष बाद मैं तुमसे केवल तीन गुनी आयु का रह जाऊंगा। अब से तीन वर्ष बाद, यानी कि उसका जो मान लीजिए कि अगर उन लोगों का उम्र पाँच साल हो रहा है तो तीन साल बाद कितना हो जाएगा, आठ साल। खैर होता नहीं है पाँच साल, लेकिन हम लोग मान लेते हैं, है ना। तो यहाँ पे लिख देंगे आप कि तीन वर्ष बाद, पुनः तीन वर्ष बाद, तीन वर्ष बाद का बात कर रहा है दोस्तों, तो हम लोग क्या करेंगे, अब बताइए कि तीन वर्ष बाद पिता का आयु क्या हो जाएगा, तो अभी वर्तमान में तो चल रहा है यक्स, और तीन करेंगे तो क्या हो जाएगा, तीन वर्ष बाद तो तीन प्लस हो जाएगा। इसी प्रकार पुत्री का क्या हो जाएगा, वाई प्लस तीन। अब बोल रहा है यहाँ पे कि अब से तीन वर्ष बाद मैं तुमसे केवल तीन गुनी आयु का रह जाऊंगा, यानी कि ये जो है इसके आयु का तीन गुनी रह जाएगा। तो का किसके साथ लग रहा है, पुत्री के ना, तो यहाँ पे पुत्री के साथ तीन का गुणा करेंगे तभी तो जाके इन दोनों का आयु बराबर होगा। चलिए ये हो गया हमारा यक्स प्लस थ्री बराबर थ्री का वाई में कर देंगे तो कितना होगा थ्री वाई, और थ्री का तीन में करेंगे तो कितना होगा तीन तिहाई नौ, राइट। अब ये प्लस का है तीन वाई इधर आएगा तो माइनस का, तो x minus three y is equal to इधर क्या है नाइन, ये प्लस का इधर गया तो माइनस का, ये घटेगा तो कितना देगा दोस्तों छः, यानी x minus three y is equal to कितना आ गया सिक्स। ये समीकरण नंबर दो। अब देखिए यहाँ पर कि ये क्या कह रहा है, इस स्थिति को बीजगणितीय, तो बीजगणितीय मतलब प्लस माइनस के साथ चिन्ह दे के लिखना है ना। तो हमने इस स्थिति को ये देखिए पहले समीकरण और ये दूसरे समीकरण के रूप में हमने इसे निरूपित कर दिया। तो हम यहाँ पे बोल दे बोल सकते हैं अतः इस स्थिति का बीजगणितीय रूप, तो यहाँ पे हमने लिख दिया कि अतः इस स्थिति का बीजगणितीय रूप क्या हो जाएगा, यक्स माइनस सात वाई बराबर माइनस बयालीस, यक्स माइनस थ्री वाई बराबर छः। ये बीजगणितीय निरूपण कहलाता है। अब आइए दोस्तों, अब हम लोग इसमें दूसरा नंबर क्या कहा है, एवं ग्राफीय रूपों में व्यक्त कीजिए। ग्राफ के रूप में भी व्यक्त करना है, तो अब इसका ग्राफ खींचेंगे हम लोग, है ना। तो यहाँ पे अब लगाएंगे हम लोग, ये दोनों समीकरण कंप्लीट हो गया। अब हमारा ग्राफीय निरूपण के लिए यहाँ पे लगा देंगे कि इसलिए अब ग्राफीय निरूपण, है ना, अब ग्राफीय निरूपण निरूपण। अब ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि सबसे पहले तो अब ग्राफीय निरूपण करने के लिए समीकरण एक से चलते हैं हम लोग, है ना। समीकरण एक से, समीकरण एक क्या दिया हुआ है, एक्स माइनस सात वाई बराबर का माइनस बयालीस। अब इससे हम लोग एक बॉक्स प्राप्त करते हैं, तभी तो खिंचाएगा हमारा। तो यक्स और वाई का विभिन्न मान रखने पर यक्स का विभिन्न मान रखेंगे और वाई का भी मिलेगा। और एक बार यहाँ पे सबसे आसान जो तरीका है वो मैं आपको बताऊंगा, है ना। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अगर मैं डायरेक्ट ये बॉक्स खींच लूँ, है ना, ये देखिए ये हमारा एक बॉक्स हो गया तैयार। ये हमने लिख लिया पहले, इसको हल करना कोई ज़रूरी नहीं है दोस्तों, ठीक। यक्स और वाई लिख लेंगे हम लोग। यक्स का मान एक बार जीरो कर देते हैं, यहाँ पर क्या कर देता हूँ मैं, हमने बोला कि एक बार यक्स का मान जीरो रख दिया। तो जब जीरो रखेंगे तो इसको भूल जाइए अब, माइनस सात वाई बराबर कितना बचा, माइनस का बयालीस। अब माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा और सात से इसको बयालीस को जब काटेंगे तो छः बार में कटेगा ना, सात छः का बयालीस, यानी वाई का मान कितना आया, छः आ गया। समझ पा रहे हैं आप। आगे देखेंगे, अब की बार मैं y का मान जीरो करने वाला हूँ। तो यहाँ पे जब अगर मैं y का मान जीरो कर देता हूँ तो x का मान क्या मिल जाता है, माइनस का बयालीस, है ना। X का मान क्या मिल जाता है, माइनस का बयालीस। तो यक y का मान हम लोग जीरो रख देते हैं यहाँ पे अब की बार, तो x का मान क्या मिल गया, माइनस का बयालीस, राइट। ये किससे प्राप्त हुआ बॉक्स, तो समीकरण एक से, है ना। अब समीकरण दो से हम लोग बात करते हैं, तो यहाँ पे डालेंगे अब समीकरण दो से। समीकरण दो क्या दिया हुआ है हमारा, तो दिया हुआ है यक्स माइनस थ्री वाई बराबर six, x minus three y is equal to six. अब देखिए इससे अगर हम लोग बॉक्स प्राप्त करें तो ये बॉक्स जो होगा कुछ इस प्रकार होगा। ये हमारा ये ज़रूरी नहीं है दोस्तों कि यक्स बराबर लिखेंगे कि जब यक्स बराबर इतना, वाई बराबर इतना, इतना कोई ज़रूरी नहीं है लिखना, है ना। तो यहाँ पे देखिए अब यक्स का मान अगर हम लोग एक बार जीरो रखते हैं यहाँ पर, तो वाई का मान क्या मिलेगा, इसको आप भूल जाइए आप। तो माइनस तीन वाई बराबर छः, अब तीन से तीन इधर गुणा में इधर जाएगा तो भाग में, तो तीन से इसको कट करेंगे तो तीन दूना छः, है ना, और ये माइनस आ जाएगा इसके सामने, तो यानी y का जो मान है माइनस दो हो जाएगा। अब अब की बार y को मैं जीरो मान देता हूँ, तो y को जब जीरो मानूंगा तो इसके साथ गुणा होगा तो ख़त्म, x का मान सीधा कितना आ जाएगा छः, तो y का मान जीरो पे x का मान छः है, है ना। इतना आसानी से आप बना सकते हैं। ये किससे मिला हमारा समीकरण नंबर दो से। और ये ग्राफ जो है ना पक्का एकदम Board exam में पक्का ही आता है, है ना, इसलिए आप इसे अच्छी तरह से देखें। अब दोनों ये बॉक्स मिल गया है, अब इसकी सहायता से हम लोग क्या करेंगे, ग्राफ खींचेंगे। तो आइए सबसे पहले तो देख लीजिए कि यक्स अक्ष पर अधिकतम कितना है, माइनस बयालीस। तो यानी अगर आप पाँच पाँच का पेयर यक्स अक्ष पर ले लेते हैं तो बहुत आसानी पूर्वक बन जाएगा। यहाँ पे वाई अक्ष पे देखें तो यहाँ पे छः है अधिकतम और यहाँ पे माइनस दो तक जा रहा है। तो आइए उसी कदर हम लोग खींच लेते हैं। तो ये हमारा ग्राफ है दोस्तों। सबसे पहले तो ये हमारा ये कहलाता है यक्स अक्ष, है ना, और ये वाला कहलाता है वाई अक्ष। अब आप सोच रहे होंगे कि सर इधर छोटा बनाया है और इधर बड़ा बनाया है, क्योंकि यहाँ पे देखिए कि सबसे पहले अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे माइनस बयालीस दिया है यक्स अक्ष पर, इसलिए हमने इसे आगे तक खींच लिया है, है ना, इसको अधिक बढ़ा लिया। हम जान गए कि जो मूल बिंदु से बाएं तरफ की जो दूरियां होती है वो ऋणात्मक होती है, और यहाँ पे ऋणात्मक संख्या को ही ज़्यादा निरूपित करना है, है ना, यही बड़ा है ना संख्या, इसलिए हम लोग यक्स डैश को अधिक खींच देंगे। और यक्स अक्ष पे देखिए अधिकतम कितना है हमारा, तो छः है, तो हम इसे छः तक पाँच और दस का पेयर ले लेंगे, पाँच पाँच का, तो इधर भी कंप्लीट हो जाएगा और इधर भी हो जाएगा हमारा, है ना। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले कि अब हम लोग थोड़ा सा इसके बारे में समझ लेते हैं। तो ये वाला जो क्षैतिज रेखा होता है ये यक्स अक्ष कहलाता है, और ये ऊर्ध्वाधर रेखा जो होता है वाई अक्ष कहलाता है। और जहाँ ये एक दूसरे को काटती है उसे कहते हैं हम लोग मूल बिंदु, और इसका नियामक होता है जीरो कॉमा जीरो, राइट। अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले कि हम लोग ग्राफ कैसे खींचे, तो क्लास नाइन्थ में भी आप सीख चुके हैं। यहाँ पे देखिए यक्स का मान जब जीरो है तो वाई का मान छः है। यक्स अक्ष कहाँ है, यही है ना, और जीरो कहाँ है, ये वाई बराबर कितना है, छः है। ये पहले क्या कह रहा है, यक्स का मान जो है जीरो पर वाई का मान छः है, तो वाई अक्ष पे छः कहाँ है दोस्तों, ये है ना हमारा। तो यानी कि अब इस बिंदु को आप ऊपर उठाएंगे कहाँ तक, तो छः तक। ये हमारा पहला हो गया, राइट। दूसरा देखिए यहाँ पर बोल रहा है यक्स अक्ष पर माइनस बयालीस तो वाई पर जीरो है।
तो यहाँ पे देखिए यक्स अक्ष यही है ना हमारा, और माइनस बयालीस किधर आएगा, तो माइनस में तो संख्या इधर ही मिल रहा है और इधर तो सब क्या है प्लस में होता है ना। तो चालीस यहाँ तक हुआ, बयालीस कहाँ होगा, तो इनके बीच में आप जानते हैं पाँच का पेयर होगा ना। तो ये हो गया हमारा इकतालीस और ये हो गया बयालीस, मान लीजिए यहाँ पे होगा, है ना। तो ये हमारा बिंदु यहाँ पे आ जाएगा, राइट, यानी कि यक्स अक्ष पर ये बिंदु यहाँ पे आएगा। चलिए देखते हैं कि ये बिंदु वाई अक्ष पे कितना दूर पे जाना है। तो यहाँ पे वाई अक्ष पे क्या है, जीरो है, तो यानी कि ये बिंदु जो है यक्षी अक्ष पे रहेगा, है ना, क्योंकि वाई अक्ष की जो दूरी है वो नहीं दिया हुआ है, वो शून्य है हमारा, राइट। तो अब इन दोनों बिंदु को हम लोग मिला सकते हैं। तो अगर मैं बोलूँ आपसे कि इसका नियामक लिखिए, तो इसका नियामक क्या हो जाएगा, यक्स अक्ष पे जीरो और वाई अक्ष पर क्या है, छः है। तो यहाँ पे लिख सकते हैं आप इसका यक्स अक्ष पर जीरो है, वाई का मान छः है। तो अब इस और यहाँ पर ये क्या है हमारा, तो यक्स अक्ष पे माइनस बयालीस है ना, तो ये हमारा हो गया माइनस बयालीस कॉमा जीरो, राइट। और अब हम लोग इसको क्या करेंगे दोस्तों, मिला देंगे, है ना। तो हमने इसको मिला लिया दोस्तों, ठीक है। और ये जो रेखा है हमारा किसका समीकरण से बना है, तो यक्स माइनस सात वाई बराबर माइनस बयालीस का है, है ना। अब देखिए अब दूसरा वाला हम लोग खींचते हैं, है ना। अब ध्यान दीजिएगा ये हमारा समीकरण दो से जो बॉक्स प्राप्त हुआ है, अब इसको हम लोग दर्शाएंगे। तो देखिए यक्स अक्ष पे जीरो है, वाई वाई का मान क्या है, माइनस दो। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे कि यक्स अक्ष पे जीरो, यानी ये हमारा यक्स अक्ष है, जीरो यहाँ पे मिल रहा है, तो वाई का मान क्या है दोस्तों, माइनस का दो, यानी ये बिंदु जो है यहाँ पे अब आ जाएगा, राइट। तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं इसका कि यक्स अक्ष पर जीरो, यानी वाई यक्स का मान क्या है जीरो, वाई का मान क्या था माइनस दो। फिर उसके बाद यहाँ पे देखिए यक्स का मान छः है तो वाई का मान क्या है, जीरो है। यक्स अक्ष पे, ये यक्स अक्ष पे छः कहाँ है बता सकते हैं आप, तो प्लस में होगा ना, तो ये हो गया पाँच और इसके बाद आएगा जस्ट छः, है ना। तो यहाँ पे छः आ गया। वाई का मान क्या है दोस्तों, तो जीरो है ना, यहाँ पे जीरो है। तो हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, यहीं पर आ जाएगा ये बिंदु, यानी ये बिंदु का स्थिति यहीं पर आ जाएगा। और ये बिंदु का क्या है स्थिति, तो यक्स अक्ष पर पाँच और वाई का मान सॉरी छः, और वाई का मान क्या है, जीरो है, तो छः कॉमा जीरो हो जाएगा। अब इन दोनों बिंदुओं को मिला देते हैं हम लोग। तो ये हमने इस तरह स्केल रखा और इस तरह हम लोग मिला लेंगे, राइट। ये हमारा मिल गया है। तो इसको एरो लगा देंगे हम लोग, तो यानी कि जो ग्राफ मिला हमें ये किसका मिल गया, तो x माइनस थ्री वाई बराबर सिक्स का है ना, तो इसको लिखना पड़ेगा आपको x minus three y is equal to six का ये ग्राफ है। तो ये हमारा ग्राफीय निरूपण था, ठीक है। तो उम्मीद है ये आपको अच्छा लगा होगा, बहुत शॉर्टकट है। और अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम होता है तो आप हमें कमेंट में बोल सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद दोस्तों।